हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल COOK WITH ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। मेरे और मेरे पूरे फैमिली की तरफ से आप लोगों को हैप्पी न्यू ईयर। आप लोगों का ये साल बहुत ही मंगलमय हो। तो आज मैं आप लोगों के लिए न्यू ईयर के शुभ अवसर पर कुछ मीठा लेके आई हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है एक किलो गाजर और इसको मैंने धो के अच्छे से छील लिया है पीलर से और इसके दोनों साइड को मैंने कट कर दिया है। तो आज इसको हम बिना ग्रेट किए हुए बनाएंगे, जो कि जल्दी हो जाता है। तो यहाँ मैंने ले लिया है कुकर और इसमें हम गाजर के टुकड़े करके इस तरह से डाल देंगे। थोड़े बड़े-बड़े ही टुकड़े डालेंगे और इसमें मैं डाल दूँगी वन एंड हाफ कप दूध। बस इतना ही दूध डालिए, नहीं तो फिर जो है दूध बाहर निकल जाता है। तो बस इसको अब हम बंद कर देंगे और केवल दो सीटी लगने तक हमें इसको पका लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसको गैस पे चढ़ा दिया है और जब दो सीटी लग चुका है तो ये मैंने गैस ऑफ कर दिया, इसको ठंडा होने देंगे। तो देखिए अब जब ये ठंडा हो गया है तो मैं इसको खोल लेती हूँ। तो यहाँ देखिए आप दूध भी हल्का हल्का नीचे में है और ये भी गल चुका है गाजर अच्छी तरह से। तो अब इसको हम जो करछुल होता है उसकी सहायता से मैश कर लेंगे, हल्का सा, बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है हमें। तो इसीलिए ये देखिए इस तरह से हमें हल्का हल्का दबाते जाना है और आप देख सकते हैं ये बहुत ही आसानी से जो है वो मैश हो चुका है। बस यही ऐसा ही हमें चाहिए, इससे ज़्यादा इसे हमें मैश नहीं करना है। तो चलिए अब हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने चढ़ा दिया है यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई और जैसे ही कढ़ाई गर्म हो चुका है तो इसमें मैंने डाल दिया एक टेबल स्पून घी। अभी बस एक ही टेबल स्पून घी हमें इसमें डालना है और घी के गर्म होते ही इसमें जो हमारा गाजर है वो हम डाल देंगे। तो ये देखिए कितना आसान प्रोसेस हो जाता है, आधा काम हमारा कुकर में ख़त्म हो चुका है। गाजर जो है वो गल चुका है, इसको गलाने की ज़रूरत नहीं है। तो बहुत ही जल्दी ये रेसिपी जो है बन के फ्रेंड्स रेडी हो जाता है और इसमें घंटों हमें पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और जो कढ़ाई वाला स्वाद होता है वो भी आ जाता है। बहुत लोगों को कुकर का स्वाद पसंद नहीं आता है, तो इसको इस तरह से आप बनाएंगे तो कोई भी नहीं बता पाएगा कि आपने इसको कढ़ाई में नहीं बनाया है। तो इसको चलाते हुए ये देखिए इसका जो दूध था वो भी सूखने लगा है और बस थोड़ा सा इसे हमें दूध को और सुखा लेना है, फिर हम इसमें आगे का प्रोसेस करेंगे। इसमें आज मैं कोई मावा भी नहीं डालने वाली हूँ कि अगर आपके पास ना हो तो फिर हम कैसे बनाएं।
तो यहाँ पे मैं डालूँगी दूध का पाउडर। तो यहाँ केवल तीन टेबल स्पून मैंने दूध का पाउडर डाला है। अगर आपके पास दूध का पाउडर भी अवेलेबल ना हो तो आप मलाई जो होता है, जो हमारे घर में दूध आता है उसके ऊपर जो मलाई होती है वो आप डाल दीजिए तीन से चार चम्मच, बस उसी से आपका जो है काम हो जाएगा। तो अब इसको हमें अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेना है। और जैसे ही अब देखिए इसका ये कंसिस्टेंसी हो चुका है, बस इस पे हम डाल देंगे अब चीनी। तो यहाँ मैं आधा कप चीनी डाल रही हूँ, आप अपने अनुसार कम ज़्यादा मीठा डाल सकते हैं। और चीनी डाल के हमें अच्छे से इसको पकाना है। जब हम चीनी डालते हैं तो चीनी से जो पानी निकलता है ना, उससे हमारा जो गाजर का हलवा है उसका कलर चेंज हो जाता है, जो लाल एकदम लगता रहता है देखने में, बिल्कुल वैसा ही धीरे धीरे हम इसको चलाते जाएंगे तो इसका कलर आप देख सकते हैं चेंज होता जा रहा है। जैसे जैसे हम इसको चलाएंगे इसका कलर चेंज हो जाएगा और एकदम ये लाल हो जाता है। तो इसलिए चीनी उसी स्टेज पे आप डालें। तो ये देखिए धीरे धीरे चलाते चलाते जो है हमारा गाजर का हलवा एकदम लगभग तैयार हो चुका है और इसका कलर भी एकदम लाल हो चुका है। और आप देख सकते हैं अभी यहाँ पे मैं डाल दूँगी थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। यहाँ पे मैंने काजू ले लिया है, बादाम ले लिया है, किशमिश लिया है। आप अपने अनुसार जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। तो बस थोड़ी देर इसको हमें और एक से दो मिनट पका लेना है ताकि जो ड्राई फ्रूट है वो भी अच्छे से जो है इसके साथ पक जाए गाजर के हलवे के साथ। और आप देख सकते हैं कि ये कढ़ाई को छोड़ने लगा है। तो इस स्टेज पे यहाँ मैं डाल रही हूँ एक टेबल स्पून घी। लास्ट में घी डालने से जो हमारा गाजर का हलवा है उसमें एक अलग सा साइन आ जाता है और लगता है कि आपने बहुत सारा घी इसमें डाला है। तो ये देखिए ये एकदम से कढ़ाई छोड़ रहा है। तो हमारा गाजर का हलवा जो है वो बिल्कुल रेडी होके तैयार हो चुका है और घी भी साइड से आप देख सकते हैं कि इसने रिलीज़ कर दिया है। तो अब हम कर देंगे गैस को ऑफ। हमारा गाजर का हलवा बिल्कुल रेडी है और आप गरम-गरम ही इसको सर्व करें। गाजर का हलवा जो होता है वो गरम में ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मैंने इलायची पाउडर भी डाल दिया था और गैस को ऑफ कर दिया है मैंने। और अब इसको हम सर्व कर लेंगे। तो आप जो है इसको बहुत ही गर्म ही सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। ठंडे में ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ एक बोल में मैंने इसको निकाल लिया है और इसके ऊपर से हम थोड़े से और ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर देंगे ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे। खाना जितना देखने में सुंदर लगता है फ्रेंड्स, खाने में भी वो उतना ही अच्छा लगता है। तो इसलिए थोड़ा सा खाना को भी डेकोरेट करना बहुत ज़रूरी है। और आज तो न्यू ईयर है तो बनता है। ये देखिए कितना टेस्टी, कितना अच्छा हमारा गाजर का हलवा लग रहा है।
आप देख सकते हैं बहुत ही जो है टेम्पटिंग लग रहा है ये। तो आप भी इस न्यू ईयर पर इसको ज़रूर से एक बार बना के देखें और बहुत ही आसानी से, बहुत ही जल्दी बन के ये रेडी हो चुका है। तो अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। मेरी रेसिपी को अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर करें ताकि आजकल के भागदौड़ की ज़िंदगी में वो भी आसानी से इनको बना सकें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नए रेसिपी के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी, bye bye, happy new year.